दोस्तों जो 2020 है वो अल्रेडी स्टार्ट हो चुका है और 2020 में जो Realme है उसके काफी अच्छी प्लानिंग है वैसे इसके उपर में अल्रेडी एक वीडियो बना चुका अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो यह आई बटन में लिंक दे रहा हूं कौन-कौन से अपकमिंग Realme के फोन से जिनका आप लोग को इंतिजार होना चाहिए और आगे बटने से पहले अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें चैनल को सब्स्क्राइब करें ना और अगर पहले फोन के बारे में बात करें तो वो होने वाले है Realme C3 अब देखा जाए तो कुछ र्यूमर्स यह बता रहे कि शायद यह सबसे सस्ता पंच-छोल डिस्प्ले वाला फोन हो सकता है यानि इसके आपको होल पंच डिस्प्ले देखने को मिल सकता है शाथ 8,000 रुपी कीमत में एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है शाथ 5,000 mAh की और शाथ मीडिया टेक का कोई प्रोसेर के साथ आपको यह फोन देखने को मिल सकता है और यह जो फोन है जो Redmi 8 लाइन अप आती है उसी से directly compete करने वाला काफी amazing बात हो सकती है लेकिन शाथ तो पंचोल वाली चीज है ना वो शाथ true हो भी सकती या पर क्या पता वो Realme C4 में देखने को मिल जाए इसके बाद जो अगला फोन है वो है Realme 5i अब Realme 5i वही फोन है जो Realme 5 था लेकिन उसका भी downgraded है यहाने की Realme 5s था सबसे अच्छा उसके बाद Realme 5 है फिर आ रहे है Realme 5i यह अभी recently Vietnam में launch होने वाला है और उसके बाद ही फोन इंडिया में भी आए का और इंडिया में इस फोन की जो कीमत होगी न वो 10,000 से कम होगी currently cameras वगरा में changes करें गए हैं वहीं जो display न वो अभी भी 720p और Snapdragon 665 भी देखने को मिल रहे हैं तो आप समझ के रख सकते हैं कि 10,000 के नीचे वाला phone होने वाला है और इसके बाद जो अगला phone है वो है Realme U2 वैसे Realme U1 की बाद कर रहे हैं तो वो 2018 में launch हुआ था एक selfie centric phone था Realme की तरफ से लेकिन उसके बाद अभी तक हमें Realme U2 के बार में को information देखने को नहीं मिली ना ही officially Realme ने कभी confirm कि Realme U2 आने वाला है ना ही कभी ये बता है कि Realme U2 आपको नहीं देखने को मिले का यानि कि Realme U3 देखना है तो जिंदा है और श्रीद आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है और इसका एक हिंट यह है कि आने वाले समय में जो Realme ना वो एक selfie centric phone बनाने वाली यह offline market के लिए तो शायद यह जो Realme U2 है यह वो phone हो सकता है या फर हो सकता है इस phone का नाम चेंज करके डिसी और सीरिस मिले है लेकिन इतना confirm है कि selfie centric phone आने वाला और कहा जा रहे कि इसका आपको 32 Megapixel का selfie camera, whole post display के अंदर देखने को मिलेगा यह phone mainly offline market के लिए target किया जाएगा लेकिन यह आपको online shops होती ना Amazon Flipkart वहाँ भी देखने को मिलेगा लेकिन offline में भी similar कीमत पर आपको देखने को मिलेगा यह phone कहा जा रहे है कि 10,000 रुपे का phone होगा Snapdragon 710 के साथ आएगा इसके अंदर आपको जो 20W की charging technology है ना वह भी देखने को मिलने वाली है और जो whole punch display ना वह भी देखने को मिले है क्योंकि कुछ recent leak से बाद ख़बर सामने आ गई थी और इस बार जो display हो सकता है रियल मी 6 का वो full HD resolution का हो सकता है तो देखाया तो 10,000 की यह दो काफी exciting phone होने वाला है लेकिन यह phone है ना around February, March यह April तक launch हो सकता है इसके साथ ही जो अगला phone है ना वो है Realme 6 Pro अभी Realme 5 Pro का बड़ा भाई होने वाला है तो हो सकता है इसके आपको quad camera जी देखने को मिले है लेकिन जो main camera है वो 64 megapixel का होज़े वेल अभी confirm नहीं की Samsung का sensor होगा Sony का sensor होगा लेकि 48 megapixel की उपर वाले sensor देखने को मिलने वाला है और वहीं बात करें processor की तो कहा जा रहे इस camera को snapdragon 730 देखने को मिलेगा ना कि 730G जो 730G है ना उसे रखा जाएकर Realme X2 के लिए वहीं जो Realme 6 Pro असमें से snapdragon 730 देखने को मिलेगा कहा जारे कि इस camera को VOOC 4.0 जो की 30W की charging टेकनलोजी है ना उसका implementation होते हुए देखने को मिलने वाला है इसमें और बात कर Realme 6 और 6 Pro दो शाथ फोन साथ में ही लाँच हो सकते है और मार्च अप्रल तक मान कर रखे कि ये phone जाना market में आपको देखने को मलेंगे Realme 6 की कीमत हो सक और ये directly Redmi K30 के 5G version से compete करेगा तो वो phone चाइना में आ रहा है इसे के साथ ही Realme का X50 Youth Edition भी आ रहा है वो भी अभी चाइना के लिए आ रहा है और उसके अदर आपको MediaTek का processor देखने को मिलेगा और वो भी whole punch display वाला phone हो गा और उसके अंदर भी आपको 5G देखने को मिलेगा ले वी के समय में कुछ ऐसी प्लान है कि साल की स्टार्टिंग में वह भी से 4G phones पे concentrate करेंगे और साल जैसे इसे बीटता जाएगा वैसे वह धीरे धीरे अपने 5G phones को भी लिग कर आ सकते हैं वैसे Realme X50 भी काफी अच्छा phone लग रहा है एक डॉल पॉंच होल दिस्प्लेश 30,000 के अंदर लेकिन अब Realme X3 Pro के बात भी चल रही है और इतना भी हमें पता कि इसमें Snapdragon 865 आने वाला है इसी के साथ ही इसके तरब को 5G भी देखने को मिलेगा और हो सकता है कि जो Realme X3 Pro यह प्रवाबली इंडिया में आने वाले Realme की तरफ से पहला 5G phone हो क्योंकि थोड़ा सब महेंगा फोन होने वाला है 30,000 रूपीज की से उपर इसकी कीमत होने वाली है इसके साथ यह जो Realme X3 Pro होगा ना इसके अंदर चार्जिंग की टेक्निलोजी ना वो 50W से इंप्रूव होके 65W जा सकती है और इसे Realme कह सकती है SuperDart Charging यानि कुछ ऐसी leaks और hints अभी हमें देख देखने को मिलें यानि कि अप्रिल में के बाद शायद इस फोन का लॉंच होते हुए देखने को मिलें लेकिन जब फोन इंडिया में आएगा ना सच बात मानके रखिए काफी धामाल मचने वाला है इसके कारण और तोबर देखा जाया तो इसके लावा और भी काफे सारे जो भी शायद रूमर फेस में यह जैसे रिबात कर रियल मी 7 और 7 प्रों की वैल इसके बार में अभी में कुछ कहनी सब्सक्राइब क्योंकि कोई कंफर्मेशन नहीं नहीं अभी कोई लीक आए लेकिन इतना पता है कि जो रियल मी 7 और 7 प्रों है यह सेकंड हाफ 2020 में लॉं तो आपको कुछ ऐसे 15-20,000 की के टेगरी में और ज़्यादा फोंस लाउंच होते हुए देखने को मिलने वाले हैं वहीं बात करें रियल मी के जो फ्लैक्शेफ फोंस होंगे वो ऑवियस लिए उनकी कीमत 30,000 की उपर होगी और जो रियल मी के जो इनिशली जो 5G फोंस आए वाली है और अगर बात करें रियल मी के सबसे बड़ी कॉम्टिशन शाओमी के बारे में तो अगर आप लोग चाहते हो कि शाओमी कि से रिलेटेड भी हमें कैसा ही वीडियो बनाएं जिसमें यह बता है कि शाओमी आखिर कौन-कौन से फोंस लाने की प्लानिंग कर रहे है 2020 के अंदर तो यह बात यह आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं तो उसकी वारी वीडियो आप को जबूर से देखने को मिल जाएगा वेल लेकिन मेरा आप लोगों से सवाल है कि रियल मी के जो फों से मार्केट में आने वाले है इन में से किस फों का जो इंतिजार है अब बेस अब ब्री से कर रहे है तो यह बात मुझे नीचे कमेंट बता ना बूला अगर वीडियो पसंद आ है तो लाइक कर ले ना चैनल को सब्सक्राइब करना फों मोर आसम कंटेंट और है चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो ना तो यहाँ पे एक अपलॉट का बटन है व